तो यूट्यूब पर आप अगर एक newcreator हैं ना, तो आपसे मेरा एक निवेदन है, अगर आप पैसा कमाने के बारे में सोच रहे हैं अपने चैनल से और सिर्फ सिर्फ और सिर्फ पैसा ही कमाने के बारे में सोच रहे हैं, तो उसके लिए आपको कितना टाइम लगेगा ये तो मैं नहीं जानती, बट उससे भी कुछ अच्छा अगर आप करना चाहते हैं तो करिए ये कि जो भी आपके चैनल पर पब्लिक है उस पब्लिक का दिल जीतिए, तो पैसा अपने आप आ जाएगा और कब आप सफल व्यक्ति बन जाएंगे आपको खुद पता नहीं लगेगा। और किसी ने सही कहा है, रखो भरोसा अपनी मेहनत पर, ना कि अपनी किस्मत पर। सपनों की तैयारी पूरी रखो, फिर सफलता का स्वाद चखो। एक बात कभी मत भूलो, जब भी कड़ी मेहनत करो तो थोड़ा सा सब्र ज़रूर करो। मेहनत का फल ज़रूर मिलता है, मगर थोड़ी देर से मिलता है। पसीने की स्याही से जो लिखते हैं अपने इरादों को ना, उनके मुकद्दर के पन्ने कभी कोरे नहीं हुआ करते। वक्त बुरा हो तो मेहनत करना और जब वक्त अच्छा हो तो दूसरों की मदद करना। अपने हौसलों के बल पर हम अपनी प्रतिभा दिखा देंगे, भले कोई मंच ना दे हमको, हम अपना मंच खुद बना लेंगे। तो चलिए आज के दिन की शुरुआत हो चुकी है इसी पॉजिटिव थॉट के साथ। नमस्कार, आदाब, खम्मा गड़ी, वड़क्कम एंड सत श्री अकाल। मैं Rekha आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने न्यू ब्लॉग में। और जितने भी चैनल पर नए आते हैं उनका बहुत बहुत स्वागत है, और जितने भी मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स एंड व्यूवर्स हैं उनका भी बहुत बहुत दिल से thanks है इतना प्यार सपोर्ट देने के लिए। और आज है मंडे, मंडे का फुल डे आप सभी के साथ आज मैं शेयर करने वाली हूँ। तो सुबह की शुरुआत हो चुकी थी मेरी साढ़े पाँच बजे से और अब मैं बना रही हूँ अपने लिए मॉर्निंग का ड्रिंक। तो जब भी मेरे पास ग्रीन टी ख़त्म हो जाता है तो मैं अक्सर यही ड्रिंक पीती हूँ। और आप सब पूछते हो कि मैं इतना हेल्दी हेल्दी खाना शेयर करती हूँ ब्लॉग में और अपने वेट को कैसे मेंटेन रखती हूँ, तो यही वो राज है जो मैं मेंटेन रखती हूँ। मैंने मेथी दाना ले लिया है, सौंफ ले लिया है और कुछ अजवाइन ज़ीरा ले लिया है। तो ये सारी चीज़ें ही हमारी बॉडी में वेट लूज़ के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होती हैं और हमारे मेटाबॉलिज्म को बेहतर रखती हैं। साथ ही साथ हमारी बॉडी के अंदर जितना भी डाइजेस्ट प्रॉब्लम होता है सभी को आ, बेहतर कर देती हैं। और यहाँ सुबह सुबह बाबू भी उठ चुका है, तो बस बैठा हुआ है अभी ये बिस्तर पर और डैडी इसके सोए हुए हैं। तो मैं अपना ड्रिंक बना के और पी के उसके बाद मैं ध्रुव को थोड़ा सा फ्रेशनेस करवाऊंगी और उसके बाद ही अपना लग जाऊंगी दिन भर के कामों में। तो खाने से आज मेरी छुट्टी है और हस्बैंड सिर्फ ब्रेकफास्ट करके ही पूरा दिन गुजार देते हैं, उनका फास्ट नहीं होता है, मेरा होता है। और ध्रुव के लिए बनाऊंगी मैं सूजी का हलवा। और इसके बाद यहाँ पे अभी टाइम हो रहा है लगभग साढ़े ग्यारह का टाइम हो चुका है समथिंग। और यहाँ पे आ, कुछ ना ये बिस्किट रखे हुए थे, तो ध्रुव जैसे बिस्किट खाता था तो पूरा पैकेट नहीं खा पाता था, वेस्ट हो जाते थे। तो वही इक्का दुक्का कर करके मैं संभाल के रख देती थी। तो ये बहुत सारे हो गए थे और आज मैं इससे कुछ बनाने वाली हूँ। देखती हूँ कुछ बनता है तो ठीक है, नहीं बनता है तो आ, कुछ ना कुछ तो बन ही जाएगा। तो पहले तो मैं गाय को देने वाली थी, पर आ, फिर सोचा कि चलो कुछ बना लेते हैं, आ, शायद कुछ बन जाए। तो मैंने बिस्किट में ना थोड़ा सा चीनी डाल के और इसको पीस लिया है।
और पीसने के बाद इसको अच्छे से छान लिया है ताकि इसके अंदर कोई भी मोटा बिस्किट ना रहे। और छानने के बाद थोड़ा सा गुनगुना मैंने दूध ले लिया है यहाँ पर। और इसका मैं बनाने वाली हूँ सॉफ्ट सा एक डो। और डो को बिल्कुल भी पतला नहीं करना है और टाइट ही रखना है थोड़ा सा। और उसके बाद मैंने ये रिफाइंड ऑयल ले लिया है, आप चाहो तो देसी घी या बटर कुछ भी ऐड कर सकते हो। और इससे पहले भी मैंने ये रेसिपी बनाई थी, बट अभी मुझे लग नहीं रहा है ये बन जाएगी, क्योंकि इसका जो डो है मुझे देखकर लग नहीं रहा कि ये अच्छे से पक पाएगा। हाँ, इसका अगर मैं केक बनाऊंगी तो शायद बन जाएगा, बट मैं केक से भी ज़्यादा कुछ अच्छा बनाना चाह रही थी। तो मैंने यहाँ पे नमक ऐड कर दिया है कुकर में। तो बर्तन आप जो भी लेना इस तरह का वेक को अच्छे से, इस तरह की रेसिपी को वेक करने के लिए तो वो हैवी वेट का होना चाहिए। तो मेरे पास तो फ़िलहाल कुकर ही था हैवी वेट का। और इसके बाद जो इडली स्टैंड है उसको मैंने अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया है और साथ ही साथ इसमें ऐड कर दिया है एक इनो, और इनो के ऊपर से थोड़ा सा दूध डाल दिया है मैंने। और बस इसको एक ही डायरेक्शन में चला के और अच्छे से फेंट लिया है। और ज़्यादा नहीं फेंटना है क्योंकि इसके अंदर एयर आ जाती है, तो उसके बाद हमें ज़्यादा बैटर को रेस्ट नहीं कराना होता है। और जल्दी से इसे अपना इडली स्टैंड में डाल के और बस बेक कर लेना है। तो मैंने इसको स्टैंड में डाल दिया है और पता नहीं ये क्या बनने वाला है, मुझे खुद नहीं पता मैं क्या बना रही हूँ, बस बना रही हूँ जो भी बन जाए। तो यहाँ पे मैंने इसको आराम से गर्म करके कुकर को और इसके अंदर रख दिया है और कुकर की सीटी को निकाल दिया है और इसको बंद करके ट्वेंटी मिनट्स के लिए रख दूँगी। उसके बाद मैं इसे चेक करूँगी। तो यहाँ पे पच्चीस मिनट हो चुके थे लगभग और ये पता नहीं क्या चीज़ बनके तैयार हुई है, मुझे नहीं पता। तो अभी मैं इसको निकाल के थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी, उसके बाद ही इसे निकालूंगी। और ये देखिए पूरा एक दूसरे से ना चिपक गया है, जो इसका बैटर था वो और थिक होना चाहिए था। और ये देखिए किस तरह से एक दूसरे से चिपक गया है और ये छुटने में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहा है, बिल्कुल नहीं छुट रहा है। तो शायद मेरी मेहनत पूरी बेकार हो चुकी थी और अच्छा हुआ मैंने ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर ऐड नहीं किए, तो पता नहीं वो भी सारे वेस्ट हो जाते। इससे अच्छा तो मैं केक बना लेती, बट ध्रुव को ये पसंद आया और उसने खाया थोड़ा सा। और ज़्यादा तो वैसे भी बिस्किट भी नहीं खाता है, बहुत कम खाता है ऐसी चीज़ें। और फर्स्ट बाइट तो उसने खा लिया, बट उसके बाद बहुत कम खाया उसने। और मैंने इसको निकाल के एक टिफ़िन में रख लिया है। थोड़ा थोड़ा खाने के बाद जैसे मीठा खाने का मन होता है तो उस उस जगह पे आप इसे खा सकते हैं। बहुत ही यमी बना था, बस इसकी जो शेप थी वो बिगड़ गई थी और ये खाने में बहुत ही मज़ेदार लग रहे थे। और अब शुरू होता है मेरा चार बजे से इवनिंग रूटीन मंडे का। तो मंडे में सबसे पहले मैं बाबू को जो भी उसका खाना पीना, जो भी उसका फीड होता है वो उसे पहले दे देती हूँ, उसके बाद ही अपनी इवनिंग रूटीन की तरफ बढ़ती हूँ। तो यहाँ जो भी मेरे एक्स्ट्रा के काम होते हैं सबसे पहले वो करती हूँ मैं। और जितने भी कपड़े मैंने वॉश किए होते हैं दिन भर में उनको समेट के रखना और उसके बाद झाड़ू पोछा करना। और मुझे ना कुछ कमेंट आए थे तो उन कमेंटों का मैं जवाब देना चाहती हूँ अभी, अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो। और उनका नाम मैं नहीं लूँगी साथ में। और उन्होंने पूछा था कि आपकी मैरिज लव मैरिज है, तो मैं बता दूँ जी हाँ, मेरी मैरिज लव मैरिज ही है। और किस तरह की लव मैरिज है वो मैं कभी आप सबसे ज़रूर शेयर करूँगी। और दूसरा कमेंट मुझे ये आया था कि आपकी शादी को चौदह साल हो गए हैं, तो मैं बता दूं आप सभी को उन्होंने ऐसा कमेंट मुझे क्यों किया। एक्चुअली में जो मेरा होम टूर वीडियो आया था तो उस थंबनेल में मैंने बहुत ही बहुत ही बड़ी एक मिस्टेक की थी। अगर आप सबने नहीं देखा है तो आप जाके देख लेना, मैंने थंबनेल चेंज नहीं किया है इसी वजह से, ताकि मैं आप सब की जो कमेंट है उसका जवाब दे पाऊँ। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। एक्चुअली में मुझे लव मैरिज को थोड़ा सा हट के लिखना था। और उस चौदह साल का मतलब ये है कि हमें वहाँ आए हुए चौदह साल हो चुके हैं, यानी उत्तराखंड में मुझे आए हुए चौदह साल हो चुके थे मायके में। उसके बाद हम लोगों की शादी हुई थी और इससे पहले हम कहाँ रहते थे तो इस टॉपिक पे भी मैं ज़रूर वीडियो लाऊंगी। और अभी हमें चौदह साल कंप्लीट हो चुके हैं वहाँ मायके में, यानी जो मेरा मायका है उसको बने हुए वहाँ पर हम लोगों ने जब से जगह वो ख़रीदी थी तब से आज तक चौदह साल कंप्लीट हो चुके हैं। और रही बात, आपको लग रहा है कि लव मैरिज के चौदह साल बाद, तो जी नहीं, वो मेरे लिखने में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था और आपको गलतफहमी हो गई। और अब शायद आपका जो सवाल का जो जवाब है वो आपको मिल गया होगा। अब हमारी शादी को चौदह साल नहीं हुए हैं और कितने साल हो गए हैं ये तो आप सब जानते ही होंगे, मैंने कई बार अपने ब्लॉगों में शेयर किया है। तो आप सबसे बातें करते करते देखिए यहाँ पे मेरा खाना भी बन चुका है। तो आज का जो मेरा खाना होता है मंडे का, वो बिना लहसुन प्याज का बनता है, आ, क्योंकि आ, मुझे पूजा में चढ़ाना होता है ये खाना। तो यहाँ पे मैंने आलू गोभी की सूखी सब्ज़ी बनाई है और इस सब्ज़ी को बनाने की एक आसान सी ट्रिक मैं बता देती हूँ आप सभी को। और बाबू देखिए यहीं पे खेल रहा है मेरे पास में। तो आप ना जब सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसको 80 परसेंट अगर आप पहले ही कुक कर लेंगे मसाला डालने से पहले, तो उसके बाद अगर आप मसाला डालेंगे तो आपकी सब्ज़ी बहुत बढ़िया से गल जाएगी और इतनी अच्छी बनेगी ना कि आप बार-बार इस तरह की सब्ज़ी खाना चाहोगे। और मेरे हस्बैंड को ये सब्ज़ी बहुत बहुत पसंद है, उनकी फेवरेट है आलू गोभी की सूखी सब्ज़ी। और वो बहुत खुश हो जाते हैं शाम को जब इस तरह की सब्ज़ी देखते हैं घर में। तो यहाँ पे मेरा जो पूजा का खाना है वो बनकर रेडी हो चुका है और सब्ज़ी आप देख सकते हैं कितनी मस्त बनी है और बहुत ही अच्छा कलर आया है सब्ज़ी में। मसाले बिल्कुल भी नहीं जलते हैं इस तरह से अगर आप सूखी सब्ज़ी बनाएंगे। और सिर्फ गोभी आलू नहीं, आप कोई और भी सब्ज़ी अगर इस तरह की सूखी बना रहे हैं ना, तो पहले आप सब्ज़ी को थोड़ा सा कुक कर लीजिए भूनते भूनते, और उसके बाद आप मसाले ऐड कीजिए तो आपकी सब्ज़ी जल्दी भी बन जाएगी और साथ ही साथ जो मसाले हैं ना वो बिल्कुल नहीं जलेंगे।
और ये जो सब्ज़ी होती है बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहेगी, क्योंकि कुछ लोगों की मैंने देखा है जो गोभी है वो थोड़ी सी कैड़ी रह जाती है। और यहाँ पे जो पूजा वगैरह था वो मेरा हो चुका है। देखिए आप भोग वगैरह मैं लगा के आ गई हूँ, आप ही देख सकते हैं मैंने लाल कलर का शॉल ओढ़ा है। तो हम लोग सर पे पल्ला लेके ही मतलब पूजा वगैरह करते हैं। और यहाँ पे आ, मैं बना रही हूँ अपने लिए यानी व्रत खोलने के लिए पराठा। तो मैंने भोलेनाथ जी को भी पराठा चढ़ाया है, तो मैं भी पराठा खा के ही भोग लगाऊंगी, यानी अपना व्रत खोलूंगी। तो ऐसा कुछ होता नहीं है, वैसे कंपलसरी नहीं है, आप कुछ भी अगर भोग लगा रहे हैं तो बाद में आप रोटी भी खा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है। बट गोभी आलू के साथ तो पराठा ही अच्छा लगता है। और मैंने दो पराठे अभी बना लिए हैं और फिर जब हस्बैंड आएंगे तो उसके बाद मैं अपना खाना बनाऊंगी। और यहाँ पे देखिए आज मैंने थोड़ा सा मूली का और गाजर का अचार ले लिया है और ये अचार इतना टेस्टी है कि इसका मैं टेस्ट आपको आ, कैसे बताऊं, मुझे शब्दों में बयां नहीं हो रहा है। और हस्बैंड आएंगे अभी थोड़ा सा लेट, तो अपना जो भी मैं व्रत खोल रही हूँ यहाँ पे, और टाइम हो रहा है लगभग सात से साढ़े सात बज रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो का करती हूँ यहीं पे एंड। और आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर लिखिए। और आज का मेरा full day morning Monday blog आप सभी को कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलती हूँ आप सभी से एक धमाकेदार सी रेसिपी के साथ और एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, अपना ध्यान रखिए। Bye bye, tata.